नमस्कार दोस्तों आज की वीडियो में आप देखेंगे यह सेमसंग की एलेडिटी भी है जो की 32 इंच की है और माडल नमबर आपके सामने सोह रहा है एक 500 AR तो इसमें कुछ प्राब्लम इस तरीके से कि वन साइड पिक्चर ओके है और अदर साइड पिक्चर डिस्टर्ब है यानि हमारा जो है राइट साइड डिस्टर्ब है और लेफ्ट साइड ओके है यानि ये राइट साइड हुआ इस साइड में जो है पिक्चर हमारा डिस्टर्ब है और डिस्टर्ब दोनों साइड समझ लिजे क्योंकि एक साइड से प्राब्लम साल्ब नहीं हुआ यहाँ प पर आपको फार्ट देखने को मिलेगा तो चले देखते हैं आप देखें अभी इस condition में है और अभी हमें इहां पर जो है पिक्चर ले लेते हैं उसके बाद हम आप देखें कि इस तरीके से यह बंद狂ता है यानी अपने से क्लेशन कि यहां पर आप देखेंगे तो वर्टकल ब्लेक कलर की लाइन ने जो है आपको देखने को मिलेगी यानि कि फाल्ट इस साइड में है अब हम आपको USB मोट पे पिक्चर लेके दिखा रहे हैं तो देखें पिक्चर कुछ इस प्रकार से दिख रही है जो कि यह राइट साइड की कंडिशन है इस समय जो है लेफ्ट ओपन है राइट लगी हुई है यानि FFC केबल को बता रहे हैं जो कि पिक्चर आपको देखने से यहां पे वर्टिकल बार मिलेंगे जो कि वीडियो में इस पर दिख रहा है और पिक्चर की क्वालिटी भी कुछ इस तरीके से है अब यहां पे आप देखेंगे अभी थोड़े दरबाद जो फाल्ट की कंडिशन है वह आपको अभी आगे दिखेगा तो देखते रहे है और यह टीवी दोनों होने को जासे काफी आपको डिश्टर्ब हो रहा है लेकिन अभी आपको दिखाने को प्रयास करते हैं थोड़ा समय लगता है क्योंकि इस कंडिशन में हमने जो है कस्टोमर को थोड़ा सा रिपेर करके दिया था वह करीब 10-15 दिन पर जो है रिटर्ण आ गया क्योंकि हल्ट अ 약간 को कोई निस्शित नहीं था कि कितने दियर में यह बंद होता है लेकिन यहां हमने जो है एक-एक कंडिशन को ट तो अभी आप देखिए कि कैसे बंद होता है यह देखिए यानि एक जलक यह जो आपको मिला यह इसी तरीके से इसके प्राब्लम होते थे दोनों लगाने पर और हमने जो यहां पर फार्ट निकाला है यह पैनल रिपेरबल नहीं था लेकिन उसके बाद हमने जो अपना पिक्सल डिश्टर्ब नहीं मिलेगा तो हम जिस आइडिया से इसको रिपेर किये हैं वो आप लोगों के साथ सेयर करना चाहता हूं तो इसलिए यहां पर आप देखेंगे यह इसका मॉडल नंबर है और यहां पर आपको दिखा दें यह पैनल नंबर है और यहां पर आप देखेंगे तो यह राइड साइड की एफेपसी केबल और लेफ्ट साइड की एफेपसी केबल दो सामने हैं और यहां पर हमने प्रोटेक्शन पिन को यहां कुछ इस तरीके से यहां पर जॉइंट कर दिया है जो पहला काम किया है यानि लेफ्ट साइड में हमने जो है जो प्रोटेक्शन पिन अंदर से यहां पर जा रही थी उसे यहां पर ब्रेक करके और एक अलग से जो है प्रोटेक्शन पिन यहां पर उसकी सप्लाई जो है प्रोटेक्शन पिन पर दे दी है 3.3 वोल्ट और यहां पर आप देखेंगे यह बीजी अच और वीजी है आपका जो सामने है कि हमारा टी कॉन ओके है अब इसके बाद आप देखेंगे यहां पे जो है इस कंडिशन में पिक्चर जो है कैसे इस्टेबल होगी हम आपको भी दिखाते हैं आगे पहले इसको ध्यान से आप देख लें हमने जो यहां पे पैनल रिपेर करने के लिए का ट्रेक यहां पे जो है ब्लॉक किये हैं जो कि आपके सामने है उसके बाद हमने जो राइट साइड में यहां पे देख सकते हैं यहां पे हमने कुछ ट्रेक ब्रेक किये हैं और यहां पे भी जो है यानि लेफ्ट और राइट दोनों मिला के जो इस पैनल को रिपेर किये हैं वो कुछ इस तरीके से है जो कि हमने इस वीडियो में आपको क्लियर बता दिया है जिससे आपको इस फाल्ट को रिपेर करने में काफी आसानी होगी क्योंकि ये फाल्ट रिपेर बिल नहीं था और हमने काफी परियास मेहनत के बाद जो है ये फाल्ट साल हुआ है क्योंकि यह problem जो हमारे सामने आई है एक महिने दो महिने पहले भी आई थी जिसमें हमने T-Con को change किया था और part okay हो गया था उसके बाद फिर हमारे सामने part आया फिर यह problem जो है same problem था बट यह problem और कहीं से था तो हमने जो है दोनों जगे से problem को देखते हुए एक तीसरा solution निकाला जो कि इस तरीके से हमने दोनों साइड के फेपसी केबल पे कुछ ऐसे idea लगाए जिससे पैनल on हो गए तो यह आप लोगों के साथ share कर दे रहा हूँ जिससे आपको काफी help मिलेगा कभी अगर इस type के part आते हैं तो और यहां पे सारे voltage जो आपको टीकान पे दिख रहे हैं वो आपको multimeter में so हो रहा है इस तरीके से यानि हमारा टीकान ओके है और इस condition में अगर हमको टीकान का position लेना है कि सही है कि नहीं सही है तो यहां पे हमने हमें जो है protection pin को 3.3 volt जो है तेके condition ले लेना है कि हमारा टीकान okay है कि नहीं अगर इस condition में टीकान हमारा okay है तो fault हमारा source PCP का है और source PCP पे हमें जो है यह देखना होता है कि कौन सा track कहां पे रहा है यह जानकारी अगर है आपको तो पैनल रिपेर कर सकते हैं otherwise कुछ नहीं का सकते इसमें आप कर भी सकते हैं और नहीं भी हो सकता है यह अपना अपना एक फार्मूला होता है आडिया होता है तो अपने नालेज को बढ़ाने का प्रियास करें और आगे बढ़ते रहें और देखते रहें यह बोल्टे जो आप देख रहें है मल्टी मिटर पर यहाँ पर वोल्टे जाप देखेंगे तो इससे आपको जोघे काफी हल्प मिलेगा अगर कभी यहाँ फे प्राइब देखने को मिलेगा P यह कहां पर अच्वर का हां पर वीजियल है यह आपको यहाँ पर इसफर्श पर चाये गा म proximal के वारा इसलिए यहां पर हमने जो है बॉल्टेज को मल्टिमीटर पर दिखा दिया है तो देखते रही है यह जो आप देख रहे हैं यह हमारा जो है लेफ्ट साइड यानि एक फेपसी केबल जहां लगता है यह लेफ्ट साइड है और लेफ्ट साइड में यहां पर हमने जो है बीजियल ट्रेक को है यहां पर कट कर दिया है यानि बीजियल ट्रेक को यहां से रिमूब कर दिया है और यहां पर जो है प्रोटक्शन पिन यानि जो इंटर्नल जा रही थी उसे हमने जो है ब्र बाते हैं अब यहां पर आप देखेंगे भी इसके पिच्चर की क्वाल्टी तो यहां पर आप देखें यह देखिए यानि यह जो है हमारा उस कंडिशन का यह टाइम है जैसे हमारी जो राइट साइड में ट्रेक ब्रेक हुए है यह उस कंडिशन में है जो आपको सामने यहां पर यह सारे काम कर लिए गये हैं जो पैनल ठीक करने के लिए हमको जो जो करना था यह उस कंडिशन में है अब यहां पर लगाते हैं इसे यानि लेफ्ट साइड को जोड़ते हैं और फिर इसके बाद अब इसके बाद हम दिखाते हैं आपको जो राइट साइड यह राइट साइड में जो हमने यहां पर पैनल रिपेर करने का आडिया लगाया तो यहां आपको दिखा दें कितने ट्रेक को हमने जो है ब्रेक किया है और किस आधार पर यह पैनल रिपेर ह हुआ है क्योंकि बहुत कंप्लिकेट था यह प्रॉब्लम इसलिए था कि दोनों साइट के एफसी केबल में हमने जो अंतर यानि उसमें डिफरेंस करना पड़ा है पैनल रिपेर करने के लिए वह एक से नहीं होने वाला था इसलिए आपको यहां पर हम दिखा दें क्योंकि ए और पैनल को रिफेर किया है वह आप यहां पर बहुत क्लिर देख सकते हैं जितने भी ट्रेक हमने डेक किया है और यह फाल्ट हम स्वाल करके आपको यह वीडियो बना रहे हैं क्योंकि अगर हम वीडियो उस कंडिशन में बनाते जिस कंडिशन में फाल्ट था तो बहुत का देने का प्रयास किया है जिसे आपको इस टाइब के फाल्ट रिपेर करने में काफी आसानी हो और भी कई तरीके से फाल्ट इसमें आते हैं जो कि अधर ट्रेक ब्रेक करके और उस प्रावब्लम को इसके जा सकता है लेकिन आपका इसमें इंटरनल नालेज होना चाहिए पैनल रिपेर करने के लिए और यहां पे आप ट्रेक को गिन भी सकते हैं यहां से एक दो तीन चार पांच करके और हमने जो यहां पे काउंट करके भी आपको ट्रेक बताया है वो राइट है और इस तरीके करकर फाल्ट आता है तो आप बहुत आसानी से रिपेर कर सकते हैं इस फाल्ट को रिपेर करने में मुझे काफी समय लगा है इसलिए हम जो है इस फाल्ट को आप लोगों के साथ सीर कर रहा हूं हो सकता है लाइप में आप लोगों के काम आए और कई पैनल ऐसे भी हैं जो की रिजेक्ट भी लोग किये हैं इस कंडिशन में ओ पैनल रिपेर हो जाएंगे इस तरीके से अगर फाल्ट अगर है यानि पिक्चर जो है चलके अगर वो दस दिन दो दिन एक महीने बाद बंद होती है कंडिशन यह रहे जो आप इस फाल्ट में देखे हैं तो इस टाइप का आडिया आप इस कंडिशन में देखा है तो एक बार ऐसा होगा कि आपको लगेगा कि जो है यह रिपेर नहीं होगा लेकिन आप ध्यान से जब देखिएगा कि कहां से फाल्ट है यानि हम किसी और वीडियो में आपका यह क्लियर कर देंगे कि कैसे कैसे यहां हमको देखना पड़ता है कि कौन से ट्रेक में कैसे फाल्ट है